नमस्कार इंफो ओप में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाला हो पास्वर्ड लेस साइनिन के वारे में तो सले वीडियो स्टार करते हैं तो recently major companies जैसे की Apple, Microsoft या फिर Google इन लोगोंने एनाउंस किया है पास्वर्ड लेस साइनिन को और ये कहा है कि ये बहुत ही जल्ड सभी प्लेटफर्म जैसे की browser, desktop और mobile devices में implement हो जाएगा तो ये पास्वर्ड लेस साइनिन असल में है क्या? तो basically ये एक ऐसा process है जहां पे users पास्वर्ड के बिना ही अपने accounts में login कर सकते हैं तो इसमें users को एक device authorized करना होगा जिस device के ठोब वो लोग बाकी devices को या फिर apps, accounts को authenticate कर सकेंगे जिससे अपने login पास्वर्ड के बिना ही हो जाएगा Google ने अपने blog post में कहा है कि ये बहुत ही easy होगा users को बस अपने जो phone है उसको default way में unlock करना होगा मतलब जो भी seize करके आप unlock करते हो, face unlock हो गया या फिर pattern unlock हो गया या फिर पास्वर्ड दे के आप unlock करते हो, अपने phone को ही unlock करना होगा और जो account है वो login हो जाएगा तो इस process में एक unique cryptographic token जो है, वो website और जो phone है उसके base में share होगा और इसको pass की कहा जाएगा और इसी से जो है आपका device authenticate होगा और आपका account login हो जाएगा और जो password लेस्ट login है, आप ये किसी भी platform पे कर सकते हो मतलब आप अगर android पे हो, तो आप windows PC में भी इसको login कर सकते हो यपि अगर आपके पास windows PC में कोई chrome खुला है उसको आप लोग इन करना है तो आप iPhone से भी उसको login कर सकते हो without any password, मतलब passwordless login होगा ये तो यहीता वीडियों आप अच्छे लगी तो like, comment, order, share करिए तो आप सकते हो, बाइ